नमस्कार दोस्तों तो TATA POWER में आज तेजी क्यों आई, ये डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो और एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो भी डिस्कस करेंगे। तो वो क्या हो सकती है, क्या पॉजिटिव है, क्या नेगेटिव है। ब्रेकिंग न्यूज़ जो आई है मार्केट क्लोज के जस्ट पहले आई थी, थोड़ी सी पहले क्लोज के टाइम पे ही आई थी लगभग लगभग। और जितने भी फीमेल व्यूअर्स हैं उन सबको हैप्पी वुमेन्स डे, आज के दिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं उन सबको। और जो नए व्यूअर्स हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तीन दिन तक गिर रहा था लगातार, मतलब कमेंट बॉक्स में लगा था इसका कुछ नहीं होगा, इसका ये नहीं होगा। देखिए आज दस रुपये बढ़ा है, ग्यारह रुपये बढ़ा है, कल गिर भी सकता है पाँच चार रुपये। मैं ये नहीं कहता कि बहुत ऊपर नीचे नहीं हो सकता। जब तक रशिया के साथ वॉर चल रही है, प्रॉब्लम्स हैं, तब तक सब सब शेयर्स पे इंपैक्ट है। आपको एच जैसा स्टॉक बीस तीस परसेंट गिरता हुआ दिख रहा है तो मतलब आप समझ सकते हैं यार, एच तो बहुत बड़ी कंपनी मानी जाती है इंडिया में। TATA स्टील एक ऐसा स्टॉक है जो नहीं गिरा है, बट हाँ मोस्टली स्टॉक गिरे हैं। आप मान के चलिए पचास, अगर निफ्टी फिफ्टी में पचास है तो चालीस से पैंतालीस स्टॉक गिरे हैं। देखिए तीन करोड़ सत्तर लाख के आज के दिन ट्रेडिंग हुई है, पिछहत्तर लाख की डिलीवरी है, बीस परसेंट के अराउंड डिलीवरी। मैं आपको बता रहा हूँ ये माल उठा के रख लीजिए दो साल के लिए। तेजी की असली वजह यही है कि कॉन्फिडेंस है लोगों का। ये स्टॉक आपको मल्टी बैगर है स्टॉक, आज आज मान लीजिए, कल मान लीजिए, आपको मानना पड़ेगा। और एक जो खबर आई है वो आई है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने नोटिस भेजा है TATA POWER को, लो इंपैक्ट खबर है, बट मैं कभी भी कोई खबर छुपाता नहीं हूँ, चाहे वो मेरी स्टॉक के रिगार्डिंग हो। मैं लोग कहते हैं आपने इन्वेस्ट कर रखा है इसलिए बता रहे हो आप, मैं अब खराब खबर बता रहा हूँ तो क्या मैंने आज बेच दिए सारे स्टॉक्स? ये नहीं होता दोस्तों, आपको एक्यूरेट चीज पता होनी चाहिए। हर एक न्यूज गंदी हो अच्छी हो उस स्टॉक के बारे में पता होनी चाहिए ना। ये मेरा काम है और मैं अपना काम अच्छे से करता हूँ, ईमानदारी से, ये गारंटेड है। तो स्टॉक बहुत शानदार है, मैं बता के चल रहा हूँ, बहुत इंटरेस्ट है लोगों का सोलर में और ये बढ़ेगा क्यों? रीजन साफ है, अब क्लीन एनर्जी की तरफ दुनिया जाने वाली है, क्योंकि रशिया के साथ आप देखिए बड़े-बड़े देशों ने अपने कॉन्ट्रैक्ट्स तोड़ दिए हैं, तो क्लीन एनर्जी की तरफ जाएंगी। TATA POWER global global partner बनेगा बहुत कंपनीज का, आप देखिए आने वाले टाइम में, बट आपको दो महीने तो एटलीस्ट वेट करना होगा, ये मेरा कहना है। दो साल का पर्सपेक्टिव रखिए और स्टडी करके इन्वेस्ट कीजिए।